Hello friends, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक। तो blouse design बनाने के लिए यहाँ पर हम अपने मेजरमेंट्स के हिसाब से नेक की cutting कर लेंगे और इस तरह से back side contrast colour fabric में इसको आयरन करके इस तरह से बैक साइड से जहाँ पर हमें पेपर कैनवस का जो एज दिख रहा है वहाँ पर इस तरह से हल्की हल्की सी मार्क लगा लेंगे इस तरह से। फिर उसके बाद हमें इस तरह की बयास टेप में एक पतली सी डोरी स्टिच करके रख रख लेनी है और इस तरह से जहाँ तक हमें इसकी स्टिच करनी है वो मार्क लेकर इस तरह से बहुत सारी डोरीज को एक ही सेम साइज़ में कट करके रख लेना है। ठीक है तो यहाँ पर इस तरह से मैंने डोरीज को cutting कर लिया है। तो इसको साइड में रखने के बाद यहाँ पर one and half inch, one and half inch पर डिस्टेंस देकर मार्क लगा लेंगे इसके सारे ही नेक पर। तो सबसे पहले ऊपर हमने हाफ इंच शोल्डर का मार्क छोड़कर वन एंड हाफ इंच की स्टार्ट करनी है। उसके बाद यहाँ पर वन एंड हाफ इंच के जो मार्किंग है वहाँ पर इस तरह से डोरी को रखना है। फिर दूसरी डोरी को यहाँ पर जैसे मैंने दिखाया हुआ है ऐसे यहाँ पर रखकर इसके ऊपर से स्टिच लगाते जाना है। तो यहाँ पर मैं वीडियो में आपको जैसा दिखा रही हूँ आप देख लें, इस तरह से स्टिच कर लें। तो सारी डोरीज को इसी तरह से मैंने स्टिच करके तैयार कर देना है। तो यहाँ से अपना और आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए यहाँ पर मैंने वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर दिया है। आपको समझ में आ गया होगा कि ये stitching किस तरह से लगी हुई है। तो इस तरह से कंप्लीट कर देंगे हम नेक को। फिर उसके बाद यहाँ पर हम टू एंड हाफ इंच की एक विड्थ वाली स्ट्रेट पट्टी लेंगे और यहाँ पर एक स्टिच लगाएंगे इस तरह से। तो इस तरह की स्टिच लगा लेने के बाद हमने इसके प्लीट्स वाली डिज़ाइन बनानी है। तो इस तरह से पट्टी तैयार करने के बाद हमने यहाँ पर तैयार किया हुआ पहले से नेक लेंगे, neck design जो तैयार है वो लेंगे और यहाँ पर हम शोल्डर वाली साइड सिर्फ हाफ इंच अंदर की तरफ करेंगे और फिर नीचे से हम क्वार्टर इंच यानी पाव इंच अंदर की तरफ करके इस तरह से छोटे छोटे प्लीट्स लगाते जाएंगे। प्लीट्स का एक ही साइज़ का होना ज़रूरी है ताकि डिज़ाइन की लुक बहुत अच्छी आए। तो मैंने कोशिश की है कि यहाँ पर प्लीट्स एक ही साइज़ में आए। तो इसी तरह से सारा प्लीट्स मैंने डिज़ाइन तैयार कर लिया है, ये देख सकते हैं आप।
तो इस तरह की डिज़ाइन तैयार करने के बाद यहाँ पर लाइनिंग फैब्रिक और मेन फैब्रिक को हमने पहले से अटैच करके रख दिया है। अब बिल्कुल सेंटर पॉइंट में छोटे छोटे कट्स लगाकर ब्लाउज़ को और नेक डिज़ाइन को इस तरह से बीच में से, यानी सेंटर में से एक स्टिच लगा के इसको अटैच कर लेंगे नेक डिज़ाइन को और ब्लाउज़ को। फिर उसके बाद हम नेक की यहाँ से stitching करेंगे। तो टू एंड हाफ इंच पर डोरी stitching के लिए मार्क करके यहाँ पर डोरी स्टिच करेंगे अंदर से ही। तो इस तरह से दूसरी साइड भी डोरी लगाकर मैंने नेक की stitching कंप्लीट कर दी है। तो अब नेक cutting करने के बाद छोटे छोटे कट्स लगा दें और फिर नेक को दूसरी साइड फोल्ड करके यहाँ पर हमने इसकी एक सिलाई लगानी है ऊपर से। तो यहाँ से ऊपर से स्टिच करते वक्त जो ये डोरी का डिज़ाइन है वो इस तरह से ऊपर की साइड आनी चाहिए। तो इसको अच्छे से ऊपर की साइड खिसकाते हुए हमने इसकी ऊपर से एक टॉप सिलाई लगा देनी है। तो ये देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये डिज़ाइन तैयार है। फिर इसके बाद हम एक लेस लेंगे कोई भी डिज़ाइन का। तो ये यहाँ पर मैं ये डिज़ाइन ले रही हूँ। तो इसको यहाँ पर ऊपर से रखकर stitching कर देंगे। ये कंगोरे वाले लेस के जो कंगोरे वाले डिज़ाइन है वो गले के इस साइड आनी चाहिए, ऊपर वाली साइड। तो इससे क्या होगा कि नेक की जो लुक है वो बहुत ज़्यादा अच्छी खिलकर आएगी। तो इस तरह से लेस की stitching हो चुकी है। तो ये दूसरी साइड भी हम लेस पर यहाँ पर एक स्टिच लगा देंगे। तो इस तरह से कंप्लीट होने के बाद ये बीड्स लेंगे हम और इसकी, इन बीड्स की कहाँ कहाँ पर हम स्टिच करके डिज़ाइन कर सकते हैं, देख लें आप वीडियो में। तो इस तरह से हमारा डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगा गाइस। तो आप सबको मेरा डिज़ाइन कैसा लगा ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें।
और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। लाइक करने के लिए आपका ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, पर मेरे चैनल के इम्प्रूवमेंट के लिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें। आपका मेरी वीडियो पर आने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। तो इस तरह से बीड्स स्टिच करने के बाद ये डिज़ाइन कंप्लीट हो जाएगी। तो इसी तरह से मैं ये सारा ही स्टिच करके कंप्लीट कर दिया है मैंने। तो ये देखिए कितना खूबसूरत डिज़ाइन तैयार हो चुका है। तो ज़रूर लाइक कीजिएगा वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thanks for watching, take care, अल्लाह हाफिज़।